नमस्कार बच्चों, हिंदी की पाठशाला में आपका स्वागत है। हम आपकी पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग एक का पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है सांवले सपनों की याद। ये डॉक्टर सलीम अली के व्यक्तित्व को दर्शाया गया है। सांवले सपनों की याद पाठ का नाम है, जिसके लेखक हैं जाकिर हुसैन, जाबिर हुसैन। लेखक का क्या नाम है? जाबिर हुसैन। लेखक की भाषा प्रवाह में सरल तथा कहीं कहीं गूढ़, गहरा अर्थ देने वाली। डायरी शैली में लिखा गया संस्मरण है, उनकी याद में लिखा गया है डायरी में उनके बारे में। शिल्प में नवीनता, नए ढंग से लिखा गया है। जून उन्नीस सौ सतासी सालिम अली प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी। सालिम अली कौन थे? प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी की मृत्यु पर शोक के टाइम ये लिखा गया है। उनके, उनकी मृत्यु पर दुख जताते हुए लेखक ने ये सांवले सपनों की याद पाठ लिखा है। सालिम अली का व्यक्तित्व इसमें दर्शाया गया है। अभी आप पाठ के माध्यम से जानेंगे सालिम अली के बारे में और ज़्यादा। तो पाठ को पढ़ने से पहले हम लेखक के बारे में जान लेते हैं। जाकिर हुसैन, जाबिर हुसैन के बारे में जान लेते हैं। सॉरी, लेखक का नाम है जाबिर हुसैन। जाबिर हुसैन का जन्म सन 1945 में गांव नौनही, राजगीर, जिला नालंदा, बिहार में हुआ। वे अंग्रेजी भाषा एवं साहित्य के प्राध्यापक रहे। सक्रिय राजनीति में भाग लेते हुए 1977 में मुंगेर से बिहार विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए और मंत्री बने। सन उन्नीस सौ पचानवे से बिहार विधान परिषद के सभापति हैं। जाबिर हुसैन हिंदी, उर्दू तथा अंग्रेजी तीनों भाषाओं में समान अधिकार के साथ लेखन करते रहे हैं। देखो कितने बड़े ज्ञाता हैं ये, कितना ज्ञान है इनमें भाषा के प्रति। हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी तीनों भाषाएं, भाषाओं में लिखते हैं। उनकी हिंदी रचनाओं में जो आगे है, डोला बीबी का मजार, अतीत का चेहरा, लोगाम, एक नदी रेत भरी प्रमुख हैं। अपने लंबे राजनीतिक सामाजिक जीवन के अनुभवों में उपस्थित आम आदमी के संघर्षों को उन्होंने अपने साहित्य में प्रकट किया है। संघर्षरत आम आदमी और विशिष्ट व्यक्तित्वों पर लिखी गई उनकी डायरियां चर्चित प्रशंसित हुई हैं। जाबिर हुसैन ने डायरी विधा में एक अभिनव प्रयोग किया है जो अपनी प्रस्तुति शैली और शिल्प में नवीन है। नवीन नया है, अभिनय नाटक जो किया है। प्रस्तुत पाठ जून उन्नीस सौ सतासी में प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी सालिम अली की मृत्यु के तुरंत बाद डायरी शैली में लिखा गया संस्मरण है। सालिम अली की मृत्यु से उत्पन्न दुख और अवसाद को लेखक ने सांवले सपनों की याद के रूप में व्यक्त किया है। सालिम अली का स्मरण करते हुए लेखक ने उनका व्यक्ति चित्र प्रस्तुत किया है। यहाँ भाषा की रवानी और अभिव्यक्ति की शैली दिल को छूती है, दिल को छूने वाली भाषा प्रयोग की है, मार्मिक भाषा प्रयोग की है। अब हम पाठ के बारे में जानेंगे। सांवले सपनों की याद, ये सालिम अली के जो सपने थे उनके बारे में लेखक ने बताया है। सांवले सपने, यहाँ जो रंग है, जो सांवला है, उसके भावों को रंग से दिखाया गया है, दर्शाया गया है कि दुख भरे अवसर में ये पाठ लिखा गया है, शोक में लिखा गया है, उनकी मृत्यु के तुरंत बाद। अब सुनेंगे, सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोशी वादी की तरफ, खामोश वादी की तरफ अग्रसर है, आगे बढ़ रहा है। कोई रोक टोक सके कहाँ संभव है, भी कौन रोक सकता है ऐसे। इस हुजूम में आगे आगे चल रहे हैं सालिम अली। सालिम अली जिसकी मौत का ये, जिसकी बात कर रहे हैं, वो सालिम अली आगे आगे चल रहे हैं। अपने कंधों पर सैलानियों का की तरह अपने अंतहीन सफ़र का बोझ उठाए। लेकिन यह सफ़र पिछले तमाम सफ़रों से भिन्न है। भीड़ भाड़ की ज़िंदगी और तनाव के माहौल से सालिम अली का यह आखिरी पलायन है। अब तो वो उस वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे हैं जो ज़िंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। मृत्यु जिसकी हो जाए, चाहे दूसरा उसके बदले अपनी जान ही क्यों ना दे दे, वो वापस नहीं आ सकता। ये लेखक ये बताना चाहते हैं कि जो एक बार चला गया तो उसके हितैषी उसके बदले कुछ भी करें, उन्हें वापस नहीं ला सकते। मुझे नहीं लगता कोई इस सोए हुए पक्षी को जगाना चाहेगा। वर्षों पूर्व खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं।
उनकी यह उनकी भूल है। ठीक उसी तरह जैसे जंगलों और पहाड़ों, झरनों और और अबशारों को वो प्रकृति की नज़र से नहीं, आदमी को नज़र से देखने को उत्सुक रहते हैं। भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज़ का मधुर संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांचक का सोता फूटता महसूस कर सकता है? सोता मीन्स जो झरना होता है। एहसास की ऐसी कि ऐसी ही एक ऊबड़ खाबड़ ज़मीन पर जन्मे मिथक का नाम है सालिम अली। पता नहीं इतिहास में कब कृष्ण ने वृंदावन में रासलीला रची थी और शोक गोपियों को अपनी शरारतों का निशाना बनाया था। कब माखन भरे भाड़े फोड़े थे। अब श्री कृष्ण के बारे में, श्री कृष्ण की लीलाओं के बारे में लेखक ने बताया है। और भांडे मीन्स जो उनकी मटकी थी वो, माखन भरे भांडे मीन्स जो माखन की मटकी थी उनके बारे में सब आप सबने सुन रखा है ना, श्री कृष्ण भगवान ने गोपियों की मटकियाँ फोड़ी थी कंकड़ मार मार के, दूध छाली से अपने मुँह भरे थे। कब वाटिका में छोटे छोटे किंतु घने पेड़ों की छाह में विश्राम किया था। ये खुशी के पल बता रहे हैं। ये श्री कृष्ण की और ये जो मटकी फोड़ने की, माखन खाने की बातें जो आई हैं, ये वो खुशी की याद दिला रहे हैं। कब दिल की धड़कनों को एकदम से तेज करने वाले अंदाज में बंसी बजाई थी और पता नहीं कब वृंदावन की पूरी दुनिया संगीतमय हो गई थी। पता नहीं यह सब कब हुआ था, लेकिन कोई आज भी वृंदावन जाए तो नदी का सांवला पानी उसे पूरे घटनाक्रम की याद दिला देगा। हर सुबह सूरज निकलने से पहले जब पतली गलियों से उत्साह भरी भीड़ नदी की ओर बढ़ती है तो लगता है जैसे उस भीड़ को चीर कर अचानक कोई सामने आएगा और बंसी की आवाज़ पर सब किसी के कदम थम जाएँगे। ऐसा लगता है कि श्री कृष्ण भगवान अभी आएँगे बंसी बजाते हुए। हर शाम सूरज ढलने से पहले जब वाटिका का माली सैलानियों को हिदायत देगा तो लगता है जैसे बस कुछ ही क्षणों में तो कहीं से आ टपकेगा और संगीत का जादू वाटिका के भरे पूरे माहौल पर छा जाएगा। वाटिका मीन्स वो जो बगीची है। वृंदावन कभी कृष्ण की बांसुरी के जादू से खाली हुआ है क्या? कि भाई वहाँ तो बांसुरी बजती ही रहती है वृंदावन में। मिथकों की दुनिया में इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले एक नज़र कमज़ोर काया वाले उस व्यक्ति पर डाली जाए जिसे हम सालिम अली के नाम से जानते हैं। अब सालिम अली के बारे में बताएँगे। उम्र को शती तक पहुँचने में सौ वर्षों तक थोड़े ही दिन तो बच रहे हैं।
संभव है लंबी यात्राओं की थकान ने उनके शरीर को कमज़ोर कर दिया हो और कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी उनकी मौत का कारण बनी हो, लेकिन अंतिम समय तक मौत उनकी आँखों से वह रोशनी छीनने में सफल हुई नहीं हुई जो पक्षियों की तलाश और उनकी हिफाजत के प्रति समर्पित थी। वो उनकी आँखों की रोशनी ऐसी ही थी और वो सौ साल तक होने को हो गई थी उनकी उम्र, फिर भी आँखें उनकी सही थी, आँखों की रोशनी सही थी। सालिम अली की आँखों पर चढ़ी दूरबीन उनकी मौत के बाद ही तो उतरी थी। उन जैसा बर्ड वॉचर शायद ही कोई हुआ हो, लेकिन एकांत क्षणों में सालिम अली बिना दूरबीन भी देखे गए हैं। बिना दूरबीन दूर kshitij तक फैली जमीन और झुके आसमान को छूने वाली उनकी नज़रों में कुछ कुछ वैसा ही जादू था जो प्रकृति को अपने घेरे में बाँध लेता है। सालिम अली उन लोगों में थे जो प्रकृति के प्रभाव में आने की बजाय प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने के कायल होते हैं। उनके लिए प्रकृति में हर तरह एक हंसती खेलती रहस्य भरी दुनिया पसरी थी। यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए गढ़ी थी, बनाई थी। अपने लिए गढ़ी थी मीन्स अपने लिए बनाई थी। इसके गढ़ने में उनकी जीवन साथी तहमीना, नाम याद रखेंगे, जीवन साथी का क्या नाम है, तहमीना ने काफ़ी मदद पहुंचाई थी। तहमीना स्कूल के दिनों में उनकी सहपाठी रही थी। अपने लंबे रोमांचकारी जीवन में ढेर सारे अनुभवों के मालिक सालिम अली एक दिन केरल की साइलेंट वैली को रेगिस्तानी हवा के झोंकों से, साइलेंट वैली जिसमें चुप्पी हो, रेगिस्तानी हवा के झोंकों से बचाने का अनुरोध लेकर चौधरी चरण सिंह से मिले थे। वे प्रधानमंत्री थे। चौधरी साहब गाँव की मिट्टी पर पड़ने वाली पानी की पहली बूंद का असर जानने वाले नेता थे। वो ज़मीन इससे इतने जुड़े हुए थे कि वो बारिश की पहली बूंद का असर जानने का मतलब है वो अपने पूरे वहीं के थे और वहाँ जानते थे वहाँ के बारे में सब कुछ। पर्यावरण के संभावित खतरों का जो चित्र सालिम अली ने उनके सामने रखा, उसने उनकी आँखें नम कर दी थी। आँखें नम होना मीन्स दुख के कारण आँखें गीली हो जाना, आँसू आ जाना। आज सालिम अली नहीं है, चौधरी साहब भी नहीं है। कौन बचा है जो अब सौंधी माटी पर उगी फसलों के बीच एक नए भारत की नींव रखने का संकल्प लेगा? कौन दृढ़ निश्चय लेगा ये? कौन बचा है जो अब हिमालय और लद्दाख की बर्फीली जमीनों पर जीने वाले पक्षियों की वकालत करेगा? अब कौन है इन पक्षियों के बारे में जानने वाला? सालिम अली ने अपनी आत्मकथा का नाम रखा था फॉल ऑफ अ स्पैरो।
Fall of of a sparrow मुझे याद आ गया डी एच लॉरेंस की मौत के बाद लोगों ने उनकी पत्नी फ्रीडा लॉरेंस से अनुरोध किया था कि वह अपने पति के बारे में कुछ लिखे। फ्रीडा चाहती तो ढेर सारी बातें लॉरेंस के बारे में लिख सकती थी, लेकिन उसने कहा, मेरे लिए लॉरेंस के बारे में कुछ लिखना असंभव सा है। भी मैं उनके बारे में नहीं लिख पाऊँगी, असंभव है मेरे लिए उनके लिए लिखना। मुझे महसूस होता है मेरी छत पर बैठने वाली गोरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें जानती है कि मुझे यूँ लगता है कि मेरे से ज़्यादा तो ये छत पर बैठने वाली गोरैया जो एक चिड़िया होती है वो जानती है, मुझे भी ज़्यादा जान मुझसे भी ज़्यादा जानती है। वो सचमुच इतना खुला खुला और सादा दिल आदमी था। मुमकिन है लॉरेंस मेरी रगों में, मेरी हड्डियों में समाया हो, लेकिन मेरे लिए कितना कठिन है उसके बारे में अपने अनुभवों को शब्दों में जामा, शब्दों का जामा पहनाना, मीन्स अपने शब्दों में बयां करना, लिखना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मुझे यकीन है मेरी छत पर बैठी गोरैया उसके बारे में और हम दोनों ही के बारे में मुझसे ज़्यादा जानकारी रखती है कि उनका संबंध पक्षियों से इतना ज़्यादा था कि वो पक्षी उनके बारे में ज़्यादा जानते हैं। जटिल प्राणियों के लिए सालिम अली हमेशा एक पहेली बने रहेंगे। बचपन के दिनों में उनकी एयर गन से घायल होकर गिरने वाली नीले कंठ की वह गोरैया सारी ज़िंदगी उन्हें खोज के नए नए रास्तों की तरफ ले जाती रही। ज़िंदगी की ऊंचाइयों में उनका विश्वास एक क्षण के लिए भी डिगा नहीं। वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक ज़िंदगी का प्रतिरूप बन गए थे। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की बजाय अथाह सागर बनकर उभरे थे। टापू तो सागर में एक छोटा सा होता है समुद्र में, लेकिन वो तो पूरा समुद्र बन गए थे प्रकृति की दुनिया में। जो लोग उनके भ्रमणशील स्वभाव, जो वो घूमते रहते थे इधर उधर, और उनकी यायावरी से परिचित हैं, उन्हें महसूस होता है कि वो आज भी पक्षियों के सुराग में ही निकले हैं, उन पक्षियों के बारे में ही जानकारी लेते हुए गए हैं और बस अभी गली में गले में लंबी दूरबीन लटकाए अपने खोजपूर्ण नतीजों के साथ लौट आएँगे। सबको ऐसे लगता है कि वो अब यहीं घूमते नजर आएँगे पक्षियों की खोज करते हुए।
जब तक वो नहीं लौटते, क्या उन्हें गया, क्या उन्हें गया हुआ मान लिया जाए? मेरी आंखें नम हैं। सालिम अली, तुम लौट, लौटोगे ना? अब लेखक कहता है कि तुम वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, और उनकी आंखें नम हैं, मीन्स वो उनके दुख में रो रहे हैं, आंखें गीली हो गई हैं आंसुओं से, और वो उनका इंतज़ार कर रहे हैं कि तुम वापस आ जाओ। इसका अभ्यास के प्रश्न उत्तर हम कल करेंगे। आज के लिए इतना ही। आप इसे अच्छे से पढ़ेंगे और जो प्रश्न इसमें दिए गए हैं कोशिश करेंगे कि आप अपने शब्दों में उनके उत्तर लिखें। फिर कल मैं और आप मिलकर डिस्कस करेंगे और तब विस्तारपूर्ण वर्णन करेंगे इनका प्रश्न उत्तरों का, फिर लिखेंगे। धन्यवाद। आज के लिए इतना ही।